Hello everyone, welcome to Vedemy, a mission with educating India. So आज के सेशन में हम बात करेंगे एक इंटर्नशिप पोजीशन के बारे में। बहुत ही अच्छी इंटर्नशिप पोजीशन है from Thermo Fisher for life science candidates. उससे पहले मैं आपको बता दूं, डिटेल में बताने के पहले मैं बता दूं आपको कि Vedemy का GATE का कोर्स आ चुका है। जी हाँ, Vedemy का GATE 2024 बोथ BT XL के लिए कोर्स आ चुका है। आप अभी इंस्टॉल करिए Vedemy का ऐप और कोर्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी एक बहुत ही अच्छा 20% ऑफ का ऑफर चल रहा है। वो ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए है, तो जल्दी से जल्दी उस ऑफर का फायदा उठाइए और कोर्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं आज के वीडियो में। आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ एक इंटर्नशिप पोजीशन के बारे में फ्रॉम Thermo Fisher. आ, कुछ डिटेल्स जाने से पहले मैं कुछ एक समरी बता देता हूँ। ये इंटर्नशिप पोजीशन है for MSc life science candidates, चाहे कुछ भी हो, बायोटेक, biology, मतलब लाइफ साइंस से रिलेटेड किसी भी अप्लाइड फील्ड में आपने एमएससी कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसमें बेसिकली आपका जॉब डिस्क्रिप्शन होगा, लाइक आपको analytical analytical instruments like HPLC, GC, MS से डील करना पड़ेगा। ये एक फुल टाइम पोजीशन है इन हैदराबाद। ये क्या है, एक फुल टाइम पोजीशन है इन हैदराबाद। इन्होंने अभी स्टाइपेंड मेंशन नहीं किया है कि कितना होगा स्टाइपेंड, लेकिन आपको इसमें अप्लाई करना चाहिए क्योंकि ये फ्रेशर के लिए बहुत ही अच्छा एक मौका है एक्सपीरियंस गेन करने के लिए। इसमें जो अपीयरिंग है, जो एमएससी फाइनल ईयर में अपीयरिंग, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका इंस्टीट्यूट आपको परमिशन देता है तो आप जाके यहाँ पे इंटर्नशिप कर सकते हैं। वैसे कई कई इंस्टीट्यूट में तो रूल भी होता है कि लाइक आपको छः महीने इंटर्नशिप बाहर से करनी पड़ेगी, तो उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। जैसा कि मैं बताया, इंटर्नशिप पोजीशन है, पोस्ट का नाम है एप्लीकेशन केमिस्ट। इसमें आपका रोल होगा डिफरेंट डिफरेंट एनालिटिकल इंस्ट्रूमेंट्स के लाइक जीसी, एसपीएलसी के सोल्यूशन डेवलप करना है according to industry, society, environmental needs. Location, location Hyderabad है। ये अपॉर्चुनिटी फुल टाइम है, ये कोई रिमोट अपॉर्चुनिटी या पार्ट टाइम अपॉर्चुनिटी नहीं है, ऑन साइट अपॉर्चुनिटी है और स्टूडेंट इंटर्नशिप के लिए है। बात कर लेते हैं और डिटेल्स के बारे में। जैसा कि आप यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं, मैं डायरेक्ट बात करूंगा आपका क्या रोल होगा। आपका रोल होगा कि आप एक टीम ऑफ साइंटिस्ट को ज्वाइन करेंगे जहां पे आप different different analytical challenge like HP analytical instruments के सोल्यूशन और प्रोडक्ट डेवलप करेंगे। लाइक नए आप नए एनालिटिकल प्रोडक्ट्स डेवलप करेंगे, नए एनालिटिकल सोल्यूशंस डेवलप करेंगे। और डिटेल में जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में बात करें, लाइक आपको liquid gas mass spectroscopy method के मेथड्स डेवलप करना है, उनको वैलिडेट करना है कि लाइक वो मेथड सही है कि नहीं according to food safety, environmental, pharma, industrial need. Like इन चारों इंडस्ट्रियल से आप रिलेटेड आपको ऐसा सोल्यूशन डेवलप करना है, एनालिटिकल सोल्यूशन डेवलप करना है जो कि हर जगह वैलिड हो।
नेक्स्ट उन्होंने बताया कि आपको कुछ रिसर्च आर्टिकल्स, एप्लीकेशन नोट्स भी पब्लिश करने प-, पड़ सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, जो लाइक कि पीएचडी के लिए टारगेट करने के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो रिसर्च आर्टिकल पब्लिश कर सकते हैं। उनके बाद वो डिफरेंट टीम से उनको, अ, कोऑर्डिनेट करना है, रन, लैब को स्मूथली रन करना है, सेमिनार कॉन्फ्रेंसेस में भी पार्टिसिपेट करना है। तो बेसिकली, बेसिकली मैंने की पॉइंट्स बता दें कि आपका जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होगा। आपका जॉब डिस्क्रिप्शन बेसिकली यही है, ये एक इंटर्नशिप पोजीशन है जहाँ पे आप डिफरेंट टीम ऑफ साइंटिस्ट को ज्वाइन करेंगे और उनके साथ एनालिटिकल सोल्यूशन डेवलप करेंगे। मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है? मिनिमम रिक्वायरमेंट कि आपके पास मास्टर डिग्री होना चाहिए, या, या तो आप फाइनल या फाइनल ईयर सेमेस्टर में आप अपीयर हो, चाहे तो मास्टर कंप्लीट हो या फाइनल सेमेस्टर में हो तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। बस अगर जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स को होंगे उनको शायद अपने इंस्टीट्यूट की तरफ से परमिशन चाहिए होगी। और साथ ही साथ जो कैंडिडेट रिसर्च बैकग्राउंड, यहाँ पर रिसर्च बैकग्राउंड से मतलब है पीएचडी स्टूडेंट्स भी इसके लिए एलिजिबल हैं। इसके इन्होंने कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, प्योर बेसिकली इंटर्नशिप पोजीशन है। बाकी आपके पास क्रोमेटो, कुछ क्रोमेटोग्राफी, मास स्पेक्ट्रोमेट्री की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, केमिस्ट्री फंडामेंटल्स क्लियर होने चाहिए, like general sample preparation, general lab equipments के बारे में जानना चाहिए और लैब इंस्ट्रूमेंट्स से आपका एक्सपोजर होना चाहिए। सॉफ्ट स्किल्स में लाइक कि आपके पास इंग्लिश आपकी अच्छी होनी चाहिए, टीम कोलैबोरेशन भी अच्छा होना चाहिए। तो ये, और इसमें आपको अप्लाई करने के लिए आप ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे अप्लाई नाउ का बटन दिया है, आपको यहाँ से अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं पेज खुल जाएगा, फिर यहाँ से आप अपनी पूरी इंफॉर्मेशन फिल करके यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो एक बार फिर मैं समरी बता दूं, ये एक इंटर्नशिप पोजीशन है फ्रॉम थर्मो फिशर, एक एनालिटिकल सॉल्यूशंस डेवलप करने के लिए, जहाँ पे आप different different team of scientist के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे, उनसे जुड़ेंगे और H P L C, mass spectroscopy, gas chromatography के सोल्यूशन डेवलप करेंगे। इसके लिए मास्टर्स इन लाइफ साइंस के स्टूडेंट्स एलिजिबल है जिन्होंने कंप्लीट कर रखा है या फिर वो अपने फाइनल ईयर स्टूडेंट फाइनल ईयर में होंगे। और ये एक फुल टाइम अपॉर्चुनिटी है, इसके लिए आपको लोग, अ, हैदराबाद में फुल टाइम प्रेजेंट होना हो पड़ेगा। ये कोई रिमोट या पार्ट टाइम अपॉर्चुनिटी नहीं है। और स्टाइपेंड इन्होंने मेंशन नहीं की है तो स्टाइपेंड भी ठीक ठाक ही होगी, लेकिन आप इस वक्त आपको स्टाइपेंड नहीं देखना है, आपको ये देखना है कि आपके पास एक चांस होगा अपने फ्रेशर टैग को हटाने का। जी हाँ, आपके पास एक चांस होगा फ्रेशर टैग को हटाने का, आप एक्सपीरियंस गेन्स कर सकते हैं आगे अप्लाई करने के लिए। हो सकता है कि अगर आपके, आपको काम अच्छा पसंद आए ना तो आपको फुल टाइम के लिए वो ऑब्जर्व भी कर ले। और इस ये एक्सपीरियंस जो है आपको अगर आप फॉरेन या किसी अच्छे इंस्टीट्यूट में पीएचडी के लिए भी टारगेट कर रहे हैं तो ये एक्सपीरियंस भी आपको फायदा, फायदा करेगा, क्योंकि इसमें यहाँ पे आ, इन्होंने बोला है कि रिसर्च आर्टिकल्स भी पब्लिश होंगे। सो, अगर आप ठीक है, सारी मैंने डिटेल्स बता दी। अगर इसके बाद भी आपके कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उसे जरूर रिजॉल्व करेंगे। Thank you and bye bye.